गुड मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार। जयपुर में, राजस्थान में पिछले एक महीने से एक प्रदर्शन चल रहा है, धरना प्रदर्शन स्टूडेंट्स का। फ़र्स्ट ग्रेड एग्ज़ाम, जो टीचर्स की एग्ज़ाम होती है, जो टीचर्स की एग्ज़ाम में कई ग्रेड होती है, तो फ़र्स्ट ग्रेड एग्ज़ाम है। इसकी एग्ज़ाम की डेट खिसकाने के लिए स्टूडेंट्स हैं वो मांग कर रहे हैं और उसकी वैकेंसी बढ़वाना चाहते हैं। वो बहुत पहले से वैकेंसी इसकी निकली थी, अभी तक एग्ज़ाम नहीं हुई है। तो इस बारे में अभी पिछले दो दिनों से, तीन दिनों से जो राज्यसभा सांसद हैं डॉक्टर किरोड़ीलाल जी, वो भी धरना दे रहे हैं। तो उन्हीं के लिए और डॉक्टर साहब के लिए एक मैं संदेश मेरी तरफ से देना चाहूँगा छोटा सा, कि बहुत सारे मुद्दे हैं। अगर आप जब धरने पे बैठ गए हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं तो छात्रों की और सारी समस्याओं को भी इसमें जोड़िए। सिर्फ एग्ज़ाम की डेट खिसकवाना ये तो बहुत छोटा सा मतलब वो होगा, और इससे ज़्यादा बहुत बड़ी समस्याएँ हैं जिनकी तरफ अभी ध्यान जाना चाहिए, क्योंकि आप जब धरने पे बार बार तो कोई बैठेगा नहीं, और वो सांसद वो भी आपके जैसा जननायक जिसको कहते हैं, राजस्थान की राजनीति का मतलब सबसे बड़ा फेस है जो पब्लिक को अट्रैक्ट करता है। बाकी तो मुख्यमंत्री वगैरह कोई बन जाओ, लेकिन इनके बराबर जन समर्थन किसी एक पर्टिकुलर आदमी के पास नहीं है। तो मैं चाहूँगा कि डॉक्टर साहब आप ऐसे मुद्दों को उठाएँ इसके साथ में, जिससे छात्रों का, खासकर गरीब छात्रों का भला हो। अब मैं पॉइंट पा रहा हूँ। मुद्दा ये है कि हर एग्ज़ाम में भ्रष्टाचार होता है, हर एग्ज़ाम में पैसे देकर लोग सेलेक्ट होते हैं। पाँच से सात लाख रुपए, ये मैं सैकड़ों लोगों से सुन चुका हूँ। गरीब लोग, किसान, मजदूर और छोटे मतलब कर्मचारी अपनी मेहनत से कमाई करते हैं और मजबूरी में आपको उनको देने पड़ते हैं। तो ये कहाँ जा रहा है पैसा ये और कैसे सिलेक्शन हो रहे हैं? और इसको झूठ नहीं सकते हैं आप। Rpsc एक एग्ज़ाम कैंसिल कर चुकी है इस आरोप के बारे में, अपने जो Rpsc का चेयरमैन होता है उसको हटा चुकी है ऐसे आरोप के बारे में, क्योंकि पेपर बिकते हैं और सेटिंग होती है पूरी, इंटरव्यू में सेटिंग होती है, मेन एग्जाम के पेपर आउट हो जाते हैं, एक एक परिवार से कितने सारे आरएस बनते हैं। तो ये आरोप में कोई बेस बेस रिपेयर नहीं लगा रहा मैं। तो आप भाइयों, आप लोग है ना प्रदर्शन कर रहे हो, रात में जाग रहे हो, यहाँ पे सो रहे हो, सो नहीं रहे मतलब खुले में सो रहे हो, लेकिन एग्जाम होगी तो आपको फायदा नहीं मिलेगा इसका। इसका फायदा दस पंद्रह लाख रुपए दे करके जो गिरोह है, गैंग है, जो परीक्षा कराने वाली, उसके लोग जो आ भी नहीं रहे यहाँ पे, बैठे हैं आराम से, सो रहे हैं सर्दी में रजाई ओढ़ के, और आप लोग यहाँ पे धरना दे रहे हो, प्रदर्शन दे रहे हो। डॉक्टर साहब आप रात में जाग रहे हो, खाना खिला रहे हो आंदोलनकारी छात्रों को, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं होगा। अगर इस प्रक्रिया में पारदर्शिता नहीं आएगी तो कोई फायदा नहीं होगा इसका।
क्योंकि एग्जाम करा देंगे, ठीक है, पोस्टपोन करा दिया एग्जाम, लेकिन क्या होगा जब प्रोसेस तो पारदर्शी है ही नहीं इसमें, फिर वही पेपर आउट हो जाएंगे या फिर इधर से उधर लोगों के पास पेपर पहले पहुंच जाते हैं और वही दस पंद्रह लाख रुपए में लोग सौदा करके और खेलेंगे इनके साथ में। तो बहुत मतलब मुझे दुख होता है जब मैं सुनता हूँ छात्रों से कि इस तरीके से भेदभाव होता है। तो इस एग्जाम का कोई ऐसा पैटर्न मतलब इसका होना चाहिए ताकि पूरी पारदर्शिता सुनिश्चित हो। जो मेहनत करने वाला गरीब छात्र है उसके मेहनत सफल हो, नहीं तो ऐसे ही ये होता रहेगा। एसएससी में कितने सारे मतलब बातें हम सुनते हैं, क्योंकि हम तो गांव में जाते हैं, छात्रों के बीच रहते हैं, सब सुनते हैं किसने कितने पैसे दिए। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी और सचिन पायलट जी उप मुख्यमंत्री, आप अगर मेरी बात आप तक कोई पहुंचाए तो पूरी RPSC को ही मतलब जी इस, एक साख थी RPSC की क्रेडिबिलिटी। मैंने भी आरएस क्वालिफाई किया है मेरे पहले चांस में, आरएस में बिल्कुल उस टाइम सुनते थे, लेकिन अब कैसे सिलेक्शन होगा, हम तो गांव से थे, पहली बार इंटरव्यू दे रहे हैं, लोगों ने डरा दिया था, लेकिन बिल्कुल ट्रांसपेरेंट था उस टाइम कोई। और अभी पता लगा इतने इंटरव्यू नंबर आ गए, उसके किसी के इतने आ गए, और जिनका जैक जुगाड़ है उनके बच्चों के नाइन्टी परसेंट नंबर आते हैं इंटरव्यू में। जिनके अफसरों के बच्चे हैं या फिर जो पैसे खर्च करते हैं उनके बच्चों के नाइन्टी परसेंट नंबर आते हैं इंटरव्यू में, और जो गरीब किसान बेचारे सामान्य छात्र हैं उनके मतलब पचास परसेंट भी नहीं आते। तो ये मेरी मांग है दोस्तों, ये पूरे राजस्थान के छात्र हैं, हर कास्ट के, हर धर्म के, हर क्षेत्र के, उन सबको इस मांग का समर्थन करना चाहिए, क्योंकि मेहनत करने वाले बच्चे तो रह रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, दिन रात कोचिंग कर रहे हैं, अपने पिताजी उनसे पैसे लाते हैं, किसानी मजदूरी करके लोग नौकरी करके बचा बचा के उनको देते हैं। और जो लोग गैंग हैं, एग्जाम पास करने वाले गैंग है, वो पता नहीं क्या उनके तरीके हैं, लेकिन दस लाख रुपए पाँच लाख रुपए दे करके ऐसी नौकरियां ले लेते हैं लोग। तो इनका भंडाफोड़ करना जरूरी है। मुझे पहले मैंने बोला था, एक ट्विटर पर हैशटैग चला था परीक्षा में भ्रष्टाचार रोको, तो मेरे खिलाफ कुछ लोगों ने लिखा। अब कौन लिखता है खराब खिलाफ, वही लिखता है जिसके इंटरेस्ट मतलब प्रभावित होते हैं। तो डॉक्टर साहब, आप अगर बैठ गए हो धरने पे तो इस बात को गंभीरता से लो कि गरीब छात्रों का, मेहनत करने वाले बच्चों का सिलेक्शन होना चाहिए, उनकी मेहनत जाया नहीं जानी चाहिए। तो इस वीडियो को सबको शेयर कर दो सारे ग्रुप्स में, और सारे छात्र हैं जो वहाँ पर रात में सिविल लाइंस में जयपुर में धरना दे रहे हैं, प्रदर्शन कर रहे हैं, उनको ये कहो कि आप ये मांग भी करो कि आपके धरना प्रदर्शन देने का फायदा आपको तभी मिलेगा जब ये परीक्षा में पारदर्शिता आएगी, नहीं तो ऐसे दस पाँच लाख रुपए देने वाले गिरोह आ जाएंगे। मतलब आप लोग मेहनत भी कर रहे हो, प्रदर्शन भी कर रहे हो, एग्जाम की डेट खिसक जाएगी, सीटें भी बढ़ जाएंगी, लेकिन फायदा किसको होगा? फायदा तो आपको नहीं मिलेगा ना, जो डिजर्व करते हैं उनको फायदा नहीं मिलेगा, और जो पैसे दे करके बैक डोर से एंट्री कर जाएंगे लोग।
तो इतनी सी बात मैं कहना चाहता हूँ सारे जो छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं उनसे कि आप अपनी मांगों में इस बात को भी जोड़ो। मुझे कितने लोगों ने कहा है कि एग्जाम कंडक्ट कराने वाले वो है साथी, उनका जो ऑनलाइन एग्जाम होते हैं, वो कह रहा है कि एक भी सिलेक्शन बिना पैसे के नहीं होता, जितनी सीटें होती हैं उससे ज़्यादा पैसे आ जाते हैं, उल्टे पैसे लौटाने पड़ते हैं हमको। तो ये नैतिकता है हमारी, कैसे इसमें एंट्री करेगा आदमी। और ये गिरोह ऐसे बन गए ना, ये बिचौलिया गिरोह हैं जो आपकी मेहनत के कमाई पैसे जो हैं सर इधर खींच लेना चाहते हैं। फिर आप नौकरी में आओ, दस लाख रुपए दे करके वो क्लर्क बनेगा, उस पैसे को चुकाते रहो, उसके लिए फिर करप्शन करो, पकड़ गए तो फिर जेल जाओ। तो ये पूरा वीसीएस सर्किल है, इसमें एक बार आदमी फंस गया फिर निकल नहीं सकता इससे। तो इसको तोड़ना जरूरी है। तो मैं फिर से कहूँगा कि इसमें ये पॉइंट जोड़ो कि परीक्षा की प्रणाली एकदम ट्रांसपेरेंट हो, उसमें ये ऑनलाइन ऑनलाइन का नहीं चाहिए हमको। ऑनलाइन में कितने भ्रष्टाचार होते हैं हमको सब पता है, ऑनलाइन में कैसे हैक होता है सिस्टम, क्या होता है। और प्राइवेट कॉलेज, शिक्षा का निजीकरण ने शिक्षा को बर्बाद कर दिया। प्राइवेट कॉलेज खुल गए, अब प्राइवेट कॉलेज का जो मालिक है वो अपने हिसाब से चीज़ों को सेट करता है, उससे एग्जाम वाले संपर्क कर लेते हैं, किन छात्रों को फ़ायदा पहुंचाना है, किन को कहाँ बैठाना है, किन को हेल्प करनी है। बाकी जो छात्र हैं बेचारे वो विरोध करते हैं। एक दो कितने वीडियो देखे हमने जो छात्र विरोध करते हैं, लेकिन कोई सुनता नहीं है उनकी, क्योंकि सबके जुड़े हुए हैं तार। वो लोकल पॉलिटिशियन को चंदा देता है, वो जो एग्जाम कंडक्ट कराने वाले कॉलेज का जो प्रिंस मालिक है, उसको हर साल में दस बीस सेंटर आते हैं उसके कॉलेज में, उसको करोड़ों रुपए मिलते हैं उन, उनसे गिरोहों से, उनमें से वो नेताओं को चंदा देता है। अब एक छात्र की पिटाई हुई जयपुर में, मदर्स कोचिंग इंस्टीट्यूट, क्या हुआ उसका? मैंने भी उसमें भाग लिया प्रदर्शन में। पाँच नवंबर को जवाहर सर्किल पे हजारों छात्र इकट्ठे हुए थे, डॉक्टर साहब आए थे वहाँ पे। उस छात्र का ऑडियो वो वीडियो है, सीसीटीवी फुटेज है, उसको पीट रहा है, जातिवादी गालियाँ दे रहा है उसको, उस पर S T S C act नहीं लगा उसको, उसके कोचिंग का क्या हुआ भाइयों? अब हम नौकरी करें कि राजनीति करें आप लोगों के लिए, आपकी डिमांड करें, इतना कर रहे हैं वो मेरे, मेरे ख्याल से काफ़ी है। तो आप जो छात्र हैं उनको मतलब ऐसे छोटे छोटे मुद्दों पे इतना आप लंबा सब आपने संघर्ष कर रहे हो और एक महीने से ज़्यादा हो गया। कुछ छात्रों की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, वो आईसीयू में भर्ती हैं, किसी को मतलब ड्रिप चढ़ रही है, किसी को क्या हो रहा है, और सरकार बहरी होकर सुन रही है, देख रही है। अरे भाई आपको अब इतना ही कर दिया तो इतना भी कर दीजिए ना, पोस्टपोन आप कर दीजिए जो उनकी डिमांड है, उनको इतना विरोध बढ़ रहा है, जन मतलब लोग आग छात्रों को पढ़ना चाहिए, वो रात में आकर के अलाव जला करके खाना कैसे खा रहे हैं, डॉक्टर साहब के फोटो हमने देखे, वो अरेंजमेंट कर रहे हैं। सरकार सुन ही नहीं रही है, छात्रों से कितने वादे करके सरकार सताती है।
तो मैं इस लाइव को ख़त्म करूँगा। ऑफिस जाने से पहले मैं सोचा कि दस मिनट आप लोगों को इस बारे में बता दूँ कि मुद्दे, असली मुद्दों पर फोकस करो। सिर्फ एग्जाम की डेट खिसकवाना मुद्दा नहीं है। वो तो आप मतलब एक महीना तो आपने इसी आंदोलन में ख़राब कर दिया, आपका ये ख़राब गया महीना। आप इसमें पढ़ाई करते हैं तो हो सकता है कि इस डेट तक ही आप बहुत सारे साथी और जो पढ़ रहे हैं वो लोग, बहुत सारे लोग पढ़ भी रहे हैं, तो मैं तो कहूँगा आपके आंदोलन को तभी सफल मानूंगा जब इसमें रियल जो मुद्दे हैं छात्रों के उनको जोड़ो सबको इसमें। और डॉक्टर साहब आपसे मेरी बात कोई पहुँचाए तो आप भी इस पर ध्यान दीजिए। और ये मतलब गरीब गांव के जो छात्र हैं उनका तो फिर भविष्य खराब है। या तो आप ज़मीन बेच के पाँच लाख रुपए लाओ, दस लाख रुपए लाओ और इनको दो, तब जाके नौकरी लगेगी। और ये हार्ड फैक्ट है कि भ्रष्टाचार होता है इसमें एग्जाम्स में, चाहे एसएससी हो चाहे आर एस ये Rpsc के एग्जाम हो इनमें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद आप लोगों ने मुझे सुना। नमस्कार। मैं अभी उम्मीद करता हूँ कि जो छात्र हैं वो मेरे से जुड़े हुए हैं सोशल मीडिया पे, वो इस मुद्दे को ज़रूर उठाएंगे कि परीक्षा की प्रणाली है वो ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी हो, उसमें भ्रष्टाचार की गुंजाइश जीरो हो एकदम, ऐसा सुनिश्चित किया जाना चाहिए। नमस्कार।